आज है 6 सितंबर और 6 September 2020 के हरियाणा करंट अफेयर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनील और स्टार आईक्यू यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत है। मेरे प्यारे बच्चों, आज वीडियो थोड़ी लेट है, माफ करिएगा। लेट होने का कारण है कि घर पे एक दो दिनों से लाइट नहीं है, पावर बैकअप का जुगाड़ नहीं था, तो करके इन्वर्टर वगैरह सब कुछ डाउन हो गया था, तो बड़ी मुश्किल से ये वीडियो जैसे तैसे करके मैं बना पा रहा हूं। कल वाले क्वेश्चन का आज मैं जवाब नहीं दे पा रहा हूं, बड़ी मुश्किल से पीपीटी बनाई है, तो आप प्लीज मुझे माफ कर दीजिएगा। वो आ, कल वाले क्वेश्चन का जवाब आप लोगों ने ऑलरेडी कमेंट में दे रखा है, ठीक है। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूं आज के करंट अफेयर आपको मैं डायरेक्ट पढ़ाना कि विभिन्न भर्तियों के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को राहत देते हुए अब किस आयोग ने इन युवाओं के लिए दस्तावेजों की जांच ऑफलाइन की बजाय ऑनलाइन करने का फैसला किया है। तो जितने भी आपके भर्तियां होती है उनके दस्तावेज यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होती है वो कैसे होती है, वो होती है ऑफलाइन अब तक, लेकिन अब जो है इसे ऑनलाइन करने का जो है वो आदेश दे दिया है एचएसएससी ने, यानी कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के जो चेयरपर्सन है उनका नाम है भारत भूषण भारती, और उन्हीं के द्वारा ही जितने भी आपके आ, क्या कहते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है वो अब ऑनलाइन होगी। देखो पहले क्या होता था कि सैकड़ों किलोमीटर दूर अभ्यर्थी चल के आते थे और इस कार्यालय तक पहुंचते थे, हेडक्वार्टर तक पहुंचते थे, लेकिन अब उनको ये प्रॉब्लम से निजात मिल जाएगी और वो ऑनलाइन ही अपने डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। हरियाणा के किस जिले में स्वदेशी कोवैक्सीन का पहला चरण सफल हुआ है? तो हरियाणा के रोहतक जिले के अंदर जो है स्वदेशी कोवैक्सीन का पहला चरण सफल हुआ है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। और इस चरण के दौरान, इस फेज के दौरान चार गुना एंटीबॉडीज मिली है और इसी वजह से जो है दूसरा प्रशिक्षण, दूसरा ट्रायल को भी मंजूरी मिल गई है, जो कि कल से यानी कि सात सितंबर से स्टार्ट हो रहा है। डब्ल्यू एच ओ के जितने भी नियम होते हैं उसी के अनुसार ही फेज वन वैक्सीन का ह्यूमन ट्रायल जो है वो बहुत अच्छे से गुजरा है। इसी आधार पे कल से यानी कि सात सितंबर से जो है वो ह्यूमन ट्रायल स्टार्ट होगा, दूसरा फेज स्टार्ट होगा उसका। इसमें बारह संस्थानों में जो है बारह से पैंसठ साल के जितने भी वॉलंटियर्स हैं उन पे ये सेकंड फेज का ट्रायल करवाया जाएगा। रोहतक को हरियाणा का एजुकेशन हब कहा जाता है। रोहतक के अंदर एमडीयू यूनिवर्सिटी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि हरियाणा की ऐसी पहली यूनिवर्सिटी बनी है जिसके अंदर ऑनलाइन एडमिशन करने का कंसेप्ट भी आया है इस कोरोना काल के दौरान। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने क्लर्क भर्ती परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया है। दो हज़ार पंद्रह से, दो हज़ार पंद्रह से लेकर सितंबर 2020 तक प्रदेश सरकार कितनी सरकारी नौकरी दे चुकी है?
तो हरियाणा ने अभी रिसेंटली आप सभी को पता ही है कि क्लर्क का रिजल्ट निकाला है, बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, मेरे स्टूडेंट्स का भी बहुत सारे बच्चों का हुआ है। उन सभी को हार्दिक अभिनंदन, स्वागत और उनका बहुत बहुत यूं कहिएगा शुभकामनाएं उनको आने वाले भविष्य के लिए। 2015 से सितंबर 2020 तक जो है प्रदेश सरकार जो है वो पिचहत्तर हजार नौकरी दे चुकी है। ये अब तक के आंकड़ों के अनुसार बात है, ठीक है। 2015 से लेके 2020 तक तिहत्तर विभागों के अंदर जो है लगभग पिचहत्तर हजार नौकरी दे चुकी है। और अभी वर्तमान में ये सैंतालीस सौ अठानवे पदों की क्लर्क की जो आपकी जॉब लगी है, इनको भी तिहत्तर डिपार्टमेंट के अंदर अलग अलग आधार पे जो है उनको या उनकी जो भी वरीयता के आधार पे उनको जॉब दी जाएगी, उनसे काम करवाया जाएगा। यूं कहिएगा ग्रुप डी के बाद में ये सबसे बड़ी भर्ती है, ठीक है। और अब तक पिचहत्तर हजार सरकारी नौकरी हरियाणा सरकार दे चुकी है। छात्रों के लिए सोनीपत, पानीपत, कुरुक्षेत्र, अंबाला से होते हुए चंडीगढ़ तक के लिए कितनी प्रतियोगी परीक्षा स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी? तो टोटल छह प्रतियोगी परीक्षा स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और यूपीएससी, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी, नौसेना अकादमी, इन सभी की परीक्षाओं के लिए जो है रेलवे ने परीक्षा स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया है। 5 सितंबर को पठानकोट, चंडीगढ़, दिल्ली, चंडीगढ़, गुरदासपुर, इन मार्गों से होते हुए या बीच में आपके ये वाले इलाके तो आ ही गए हैं हरियाणा वाले, जिसके अंदर कुरुक्षेत्र, अंबाला, पानीपत, सोनीपत का नाम भी आता है। तो ये 5 और 6 सितंबर को दो दिन स्पेशल ट्रेन चलेगी। ये बात भी आपको याद रखनी है। स्पेशल ट्रेन कितनी प्रतियोगी स्पेशल ट्रेन चली है हरियाणा में? 6 स्पेशल ट्रेन चली है, ठीक है। और रेलवे मंत्री का नाम क्या है? पीयूष गोयल है। स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री का नाम जॉन मथाई है। वैसे पहले रेल मंत्री का नाम क्या है? याद रखिएगा आप लोग, आसिफ अली है। हरियाणा में सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? रेवाड़ी है, जो कि छह मार्गों से जोड़ता है या छह लेन का जंक्शन आप कह सकते हो, ठीक है। और दुनिया का सबसे ताकतवर इंजन कहिएगा डब्ल्यू ए जी ट्वेल्व, जो कि दिल्ली से रेवाड़ी तक ही चला है, वो भी आपको याद रखना है। हरियाणा में फरीदाबाद गुरुग्राम मेट्रो सफर किस एरिया का दीदार करवाएगा भाई? तो हरियाणा के अंदर फरीदाबाद गुरुग्राम का मेट्रो सफर जिसपे अभी काम चल रहा है वो अरावली की हरियाली या पहाड़ियों का जो है दीदार करवाने वाला है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा ठीक है। अभी तक आपने हरियाली के बारे में, पहाड़ों के बारे में सिर्फ सुना ही होगा, ठीक है, या कहीं फोटो वगैरह में देखा होगा, लेकिन अब मेट्रो के माध्यम से अरावली की पहाड़ियों के बीच में जो है उनको देखा जा सकता है। और बात जो हो रही है आपकी एक्चुअल में गुरुग्राम और फरीदाबाद, इन दोनों शहरों के बीच में 36.1 किलोमीटर की लंबी लाइन होगी, ठीक है। लंबे सफर में 20 किलोमीटर में दोनों तरफ जो है अरावली की पहाड़ी दिखेगी, मतलब टोटल 36 किलोमीटर का सफर है जिसमें 20 किलोमीटर की अरावली की पहाड़ियां दिख सकेगी। और ये 10 मीटर से भी ज्यादा ऊंचे पिलर पे बनाई जा रही है ताकि आसानी से जो है सारे पहाड़ वगैरह लोग देख सकें।
अगला क्वेश्चन हमारा है कि न्यू हरियाणा इंडस्ट्रियल पॉलिसी पर हरियाणा में किस पर फोकस रहेगा? नई हरियाणा इंडस्ट्रियल पॉलिसी पर जो है हरियाणा के अंदर फोकस रहेगा एरोस्पेस व एविएशन पर। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा ठीक है। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा है कि प्राथमिकता के तौर पे हमारा यही लक्ष्य होगा कि एरोस्पेस और एविएशन पे ध्यान रखें, के साथ साथ यह भी ध्यान रखें कि आयात की जाने वाली वस्तुओं से जुड़ी हुई यूनिटों को अपने राज्य में स्थापित करें और नई पॉलिसी के तहत जो है उत्पादन को बढ़ावा दिया जाएगा ताकि आयात को कम और निर्यात को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाया जा सके। मैं आपको बता दूं हरियाणा राज्य 22 जिलों के अंदर अलग-अलग के अंदर कलेक्ट जो है वो क्लस्टर बना चुका है, औद्योगिक क्लस्टर बना चुका है। जैसे फतेहाबाद में अगर कपास ज्यादा होती है या लोहे का काम ज्यादा होता है तो उसी से रिलेटेड वहां पे इंडस्ट्री बनेगी, ठीक है। हिसार के अंदर स्टील सिटी है तो उसी से रिलेटेड वहां पे इंडस्ट्री बनेगी। तो ऐसे ऐसे 22 जिलों के अंदर अलग-अलग क्लस्टर बना दिए गए हैं हरियाणा के अंदर और यह घोषणा हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने की है। अगला क्वेश्चन बड़ा ही निराशाजनक क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा धक्का लगने वाला क्वेश्चन है कहिएगा। ईज ऑफ डूइंग रैंकिंग जो है उसमें हरियाणा तीसरे स्थान से अब कौन से स्थान पे आ गया है? तो हरियाणा जो है तीसरे स्थान से अब जो है वो सोलहवें स्थान पे आ चुका है। ये ए बी सी तीनों ही ऑप्शन सेम ही लिख दिए, ठीक है, कोई बात नहीं। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का या बी सी जो भी है यही स्थान जो है आपके आ चुके हैं। पहले हम लोग तीसरे स्थान पे थे लेकिन अब जो है हम लोग ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सोलहवें स्थान पे आ गए। बहुत ही भारी झटका है यूं कहिएगा। हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा है कि राज्यों के अंदर उद्योगों को और ज्यादा सुविधाएं दी जाएंगी ताकि आने वाले टाइम में हम लोग नंबर वन पे आ सकें। मैं आपको बता दूं पंजाब को जो है एक स्थान ऊपर मिला है, पहले वो बीसवें स्थान पे था, वो उन्नीसवें स्थान पे आ गया है। और रिसेंटली केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने जो है वो अभी सैटरडे को ही केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों की ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग जो है जारी की थी, जिसमें नंबर वन पे राज्य आंध्र प्रदेश है, लगातार 2017-18 से नंबर वन पे है। यूपी देखिएगा लास्ट टाइम बारहवें स्थान पे था लेकिन अब दूसरे स्थान पे आ चुका है। तेलंगाना जो है लास्ट टाइम दूसरे स्थान पे था लेकिन अब तीसरे स्थान पे आ गया है। और हमारा हरियाणा आपको दिख रहा होगा लास्ट टाइम तीसरे पे था लेकिन इस बार जो है सोलहवें स्थान पे आ चुका है, ये बात आप याद रखिएगा। केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली जो है वो नंबर वन पे है, पहले तेईसवें पे थी और अब बारहवें स्थान पे आ चुकी है दिल्ली। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज इसे याद रखिएगा आप लोग। अगला इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है आपका कि CMIE डाटा अगस्त 2020 के आंकड़ों के अनुसार सबसे ज्यादा बेरोजगारी हरियाणा में है और ये कितने प्रतिशत है? तो देखिएगा पहले भी आपको मैंने आंकड़ा पढ़ाया था लगभग साढ़े चौबीस परसेंट के आसपास, लेकिन अब नया डेटा जो है उसके अकॉर्डिंग भी हरियाणा में सबसे ज्यादा बेरोजगारी है साढ़े तैंतीस प्रतिशत, तैंतीस दशमलव पांच प्रतिशत है, सबसे ज्यादा हरियाणा में ही है। सबसे ज्यादा हरियाणा के बाद दूसरे नंबर पे त्रिपुरा है, तीसरे पे राजस्थान है, चौथे पे गोवा है, ठीक है। और कर्नाटका देखिएगा इस लिस्ट में सबसे कम पे है, जीरो पॉइंट पांच परसेंट है। अब ये CMIE क्या है, इसका फुल फॉर्म है centre for monitoring Indian economy. इसका हेडक्वार्टर मुंबई में और इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई है।
हरियाणा में नए जिले, उपमंडल, तहसील, उप तहसील और ब्लॉक के पुनर्गठन के लिए मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला की अगुवाई में गठित मंत्रियों की कमेटी का कार्यकाल कितने महीने के लिए बढ़ा दिया है? तो मंत्रियों की जो कमेटी का कार्यकाल जो है वो छह महीने के लिए बढ़ा दिया है। बी ऑप्शन ठीक रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा। नए जिले, उपमंडल, तहसील, इन सभी को जो है इनके लिए कमेटी बनी थी 10 अप्रैल को, और जिसमें शिक्षा मंत्री कंवरपाल और सहकारिता मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल उसके मेंबर थे। लेकिन अब इसे 9 जनवरी 2021 तक जो है आगे के लिए बढ़ा दिया है। वैसे 31 मार्च 2021 तक सभी जिले, तहसील, गांव की प्रशासनिक सीमाएं ज्यों की त्यों रहेगी, क्योंकि आगे वाले, आने वाले टाइम में जो है जनगणना आसानी से हो सके। मैं आपको यहाँ पे एक पॉइंट बता देता हूं कि मनोहर लाल खट्टर ने पिछले कार्यकाल में कृषि मंत्री ओम प्रकाश धनखड़ की अध्यक्षता में एक ऐसी कमेटी बनाई थी जिसमें चरखी दादरी बाईसवां जिला बना था और के साथ साथ अंबाला कैंट, बाढड़ा, बड़खल, नारनौंद, बादली, उचाना, घरौंडा, पुन्हाना, रादौर इनको उपमंडल बनाया गया था और 10 नई तहसीलें बनाई गई थी, 3 नई उप तहसील बनाई थी। और इसी तरह 2017 में तावड़ू और 2018 में लाडवा को उपमंडल का दर्जा भी दिया गया था। बिल्कुल वैसी वैसी ये और कमेटी बनी है, लेकिन अब के लिए इसे एक बार के लिए रोक दिया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा में ई संजीवनी ऐप से किसका इलाज होगा? इस एप्लीकेशन को पीजीआई रोहतक में ऑनलाइन परामर्श सुविधाओं के साथ शुरू किया जाएगा। ई संजीवनी एप्लीकेशन से जो है वो इलाज किसका होगा? दांतों का इलाज किया जाएगा। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। देखिएगा इसके लिए तहत क्या होगा कि post graduate institute of dental science जो है उसके तहत शारीरिक दूरी बनाने रखने के लिए, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखने के लिए पहले से ही जो है परामर्श मिल जाएगा ऑनलाइन ही, ताकि जो है वहां पे ज्यादा भीड़ भाड़ ना लगे। और इसी के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री, जिसको हम लोग union ministry of health and family welfare बोलते हैं, उन्होंने ई संजीवनी ऐप पे जितने भी मरीज हैं उनको अपना फोन नंबर रजिस्टर करके जितने भी डॉक्टर्स हैं उनसे परामर्श ऑनलाइन लेने की ही बात कही है, ताकि जो है मरीज आसानी से जो है दवा ले सके, ज्यादा भीड़ भाड़ भी ना हो। तो ये बात आपको याद रखनी है। इसी के साथ में ये लेक्चर समाप्त होता है। प्यारे बच्चों, आपके लिए आज क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि हरियाणा के अंदर जितने भी आपके हड़प्पा कालीन स्थल है, जैसे कि आ, कितने हड़प्पा कालीन स्थल है, चलो आप ही बताइएगा, और उनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं और क्या-क्या चीजें वहां से मिली है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, बन्ना वाली से मिट्टी का हल, इस टाइप से आपको बताना है, विस्तार से बताइएगा आप लोग, ठीक है। मैं आज वो स्लाइड्स नहीं लगा पाया क्योंकि आपको मैंने प्रॉब्लम बता दी है, कल आप लोगों के लिए प्रॉपर स्लाइड भी लगा दूंगा। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, थोड़ी प्रॉब्लम मुसीबतों को भी समझना।